जय है माताजी दोस्तों अभी मैं खड़ा हूँ कट्रा चौक पर इसको फ़ारा चौक भी कहते हैं और वेश्ण देवी में जब आप कहुंचेंगे तो यहां पर सबसे पहले जोत होती है एक रूम की अच्छा रूम मिल जाए तो अभी मैं एक रूम आपको दिखाने वाला और पिक भी कर लेंगे वापसी में जवाब आएंगे तो काफी अच्छी मुझे फैसिलिटी लगी तो एक बार आप वो रूम लेख सकते हैं तो चलिए मैं लेकर चलता हूँ आपको वहां उस रूम पर जैसी आप रेलवे स्टेशन से यहां इस चौक पर आएंगे तो यही आपको मिल जाएंगी तो एक उप्शन अगर पसंद आए तो दूसरे में आप ट्राइए कर सकते हैं लेकिन प्रैस्ट ऑप्शन मुझे यह लगा है आपको अंदर लेकर चलता हूँ अभी आपको दोस्तों जैसे आप ऊपर आएंगे फर्स फ्लोर पे तो यहां पर रिस्प आपको पिक कर लेंगे और आपको दस वह तक आपको ड्रॉप भी कर देंगे और मातवश्न देवी का जो आधार फाइडी कार बनता है वह भी आपको बनवा देंगे और वहां पर बांगंगा जहां से एंट्री होती है या तरकी तो वहां से आपको मतलब छोड़ देंगे कोई दिख्कत मी होने वाली तो यह बाद से थोड़ा साइब दिखा जाए तो आपको एक सो एक ग्रॉड और एक सो तीन चार एक सो पांथ तो यह नीचे की शीरीज़ है और यहां से ओपर जाएगे तो पांस गूपर हैं तो यहां पर आपको मिलेंगे सबसे बड़ी चीज़ है पिक एंड ड्रॉप की जो मतलब थोड़ा साई इसका मुझे एरिया बताओ कि यह कौन सी जगह है यहां की लोगेशन है सरे रेल्वे स्टेशन नियर वाई बीजय इंटनेशन होटर है और इसके बेक साइड में कमड़ा बेलस जी जो से निचे गाली आती है नंगर दोर मार्किली इसे 200 मिटर है पैदल जाना होगा पैदल गारी जाना गारी इसे शूट देंगे तो गारी इस संजय का है एक यह सौतू का है नियू कमला पैलेस इसका नाम है और यह एड्रस वगएर पूदर लिखा हुआ है यहां कॉन्टेट करके आप इनसे प्री बुक भी कर सकते हैं एडवांस में ताकि वह एडवांस में आपको वहां पे लेने के लिए पहुंच जाएंगे रेल दिकत नहीं होने वाली हो दोस्तो एक चीज और है मैं दिखा दूँ आपको कि यहां पर वाइफाई लगा हुआ मेरे पीछे यहां पर प्री पेड जो कनेक्शन होते हैं वह बंद हो जाते हैं तो वैसे जो नेट वगएरा की दिकत है वह आती है तो वह दिकत ना है इसलिए यहां वाइफाई वगएरा सब आपको मिलेगा तो यह चीज काफी अच्छी है तो इसको आप ज़रू कंसिडर करें एक बार और यह रूम नंबर 103 जो मैंने लिया है अब मैं इसको आपको अंदर से जाकर दिखाता हूँ यह कंबल वगएरा है नीट एंड ग्लीन है और ऊपर देखे एक फैन भी है और यहां पर यह विंडो है यहां से मैं व्यू आपको दिखाता हूँ इसको अटाएंगे तो बाहर का व्यू आप देख सकते हैं बहुत ही सुन्दर यह देखो सन्राइज होते हुए भी यहां से आप देख सकते हैं बाहर कर दिखाता हूँ और यहां पर एसी भी लगा हुआ तो एसी रूम है यह और यहां से बालकनी का जो देखे यहां से यहां से भालर कर घृए हवा यहां से आप ले सकते हैं और सब्सक्राइब होज देख सकते हैं और यह एक रूम वह है यह हमारे और यह देलेवे स्टेशन के काफी पास है, बालकनी में खड़े होके आप यहां से ट्रेन भी देख सकते हैं, और साथ ही देख सकते हैं, यहां से हेलिकॉप्टर और बात करें बासरूम की तो वह भी बिलकुल नेट एंड प्लीन है, यह देख यह चावर लगा हुआ है, डीजर भी लगा हुआ है, और यह ट्वालेट है, यह हैंड वास करने के लिए और बातरूम भी देख सकते हैं, खिट ठाक है, कापी लंबा चोड़ा है, जैसे यह आप अंदर आएंगे, दूसरे साइड में यहाँ पर देखे, टीवी बगादर लगा हुआ, यहाँ पर समान रसने के लिए यह स्पेस है, और यह एक रूम है, रूम नंबर 113, तो दोस्तों मैंने यह रूम दिखाया, आपको यह होटल दिखाया, कमला पैलेस के नाम से यह है, यहाँ पर लोकेशन में बहिया ने बताई दी है, और यहाँ पर आपको पिक और ड्रॉप की कोई दिक्कत नहीं, आप रेल वेस्टेशन उतरो, बहिया ले जाएंगे, आपको छोड़ जाएंगे, शॉपिंग भी करवाएंगे, और बसन करने के लिए, आपको वहाँ त देख रहे हैं, आप बहुत नीचानी क्लीन है, व्यू बहुत सुन्दर है, ताजा हवा आपको मिलेगी, दोस्तों एक चीज़ और बता दूँँ, आपको क्यों आते हैं, तो थोड़ा सा रेट इनका वो वैरी करता है, थोड़ा सा ऊपर जा सकता है, तो आप जब भी आएं किसी नई लोकेशन पर नई वीडियो में फिल लेके चलूँगा आपको, तब तक के लिए टेक करें, बाए बाए, जय माता दी